सुपर संडे को आईपीएल सीजन 17 में दो मुकाबले खेले गए। पहला मैच केकेआर और एलएसजी के बीच ईडन गार्डन में खेला गया, जिसमें टॉस जीतकर कोलकाता के कप्तान श्रेयस अय्यर ने पहले बॉलिंग का फैसला किया और उनके गेंदबाजों ने अच्छी गेंदबाजी करते हुए एलएसजी को 161 रनों पर ही रोक दिया, जिसका पीछा करते हुए केकेआर की तरफ से फिलिप सॉल्ट ने शानदार नवासी रनों की पारी खेली और टीम को आठ विकेट से मैच जिता दिया। मैच की बारीकियों की बात करें तो टॉस हारकर पहले बैटिंग करने उतरी लखनऊ की तरफ से धाकड़ बल्लेबाज क्विंटन डिकॉक ने मिचेल स्टार्क के पहले ओवर में लगातार दो चौके लगाते हुए दस रन बटोरे और एक अच्छी शुरुआत करने का प्रयास किया, लेकिन अगले ही ओवर में वैभव अरोड़ा ने केएल राहुल से एक छक्का खाने के बाद पांचवी गेंद पर डिकॉक को नरेन के हाथों कैच आउट कराकर पवेलियन का रास्ता दिखा दिया। इसके बाद तीन नंबर पर आज देवदत्त पडिक्कल की जगह दीपक हुडा खेलने के लिए एलएसजी की तरफ से आए, लेकिन वो भी कुछ कमाल नहीं कर पाए और केवल आठ रन बनाकर पांचवें ओवर में मिचेल स्टार्क की गेंद पर आउट हो गए। रमनदीप ने हुडा का शानदार कैच पकड़ा। पावर प्ले खत्म होने के बाद एलएसजी ने दो विकेट खोकर छियालीस रन बनाए थे। इसके बाद केएल राहुल एक बार फिर सेट होने के बाद आउट हुए। ग्यारहवें ओवर में आंद्रे रसल की गेंद पर बड़ा शॉट मारने के प्रयास में रमनदीप को राहुल कैच दे बैठे। फिर अगले ही ओवर में वरुण चक्रवर्ती की गेंद पर मार्कस स्टोइनिस भी दस रन बनाकर आउट हुए। फिलिप सॉल्ट ने उनका शानदार कैच पकड़ा। वहीं पंद्रहवें ओवर में सुनील नरेन ने सेट बल्लेबाज आयुष बदोनी को भी उनतीस रन के निजी स्कोर पर पवेलियन भेजा। पंद्रह ओवर के बाद एलएसजी का स्कोर 113 रन पर पांच विकेट हो गया था, लेकिन इसके बाद अंत के ओवरों में धाकड़ बल्लेबाज निकोलस पूरन ने तेजी से रन बनाए और स्कोर को डेढ़ सौ के पार पहुंचाया। हालांकि बीसवें ओवर की पहली गेंद पर मिचेल स्टार्क ने उन्हें पवेलियन भेजा। पूरन चार छक्के और दो चौकों की मदद से 45 रनों की ताबड़तोड़ पारी खेली और आउट हुए। वहीं कृणाल पांड्या ने अंत में सात रन बनाकर नाबाद रहे। इस तरह एलएसजी की टीम 20 ओवर में एक सौ इकसठ रन तक पहुंच पाई। केकेआर की तरफ से स्टार्क ने आज बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में 28 रन देकर सबसे ज्यादा तीन विकेट हासिल किए। इसके बाद टारगेट का पीछा करते हुए केकेआर की शुरुआत शानदार रही। पहले ही ओवर में लखनऊ के गेंदबाज समर जोसेफ ने 22 रन खर्च कर दिए। हालांकि मोहसिन खान ने खतरनाक बल्लेबाज सुनील नरेन को आज ज्यादा देर विकेट पर नहीं टिकने दिया और केवल छह रन के निजी स्कोर पर पवेलियन चलता गया। इसके बाद मोहसिन ने चौथे ओवर में युवा बल्लेबाज रघुवंशी को भी सात रन के निजी स्कोर पर आउट किया। यहां से लगा कि एलएसजी की टीम मैच में वापसी कर जाएगी, लेकिन फिलिप सॉल्ट और श्रेयस अय्यर आज अलग मूड में दिखे। सॉल्ट ने आक्रामक अंदाज में रन बनाए, जबकि श्रेयस अय्यर एक छोर से धीरे-धीरे उनका साथ दे रहे थे। सॉल्ट ने 26 गेंदों पर अर्धशतक पूरा किया और कुल सैंतालीस गेंदों पर नाबाद नवासी रनों की पारी खेली, जिसमें उनके बल्ले से चौदह चौके और तीन शानदार छक्के देखने को मिले। वहीं कप्तान श्रेयस अय्यर ने 38 गेंदों पर 38 रन बनाए, जिसमें उनके बल्ले से छह चौके निकले। दोनों खिलाड़ियों ने 120 रनों की नाबाद साझेदारी की और टीम को सोलहवें ओवर में ही मैच जिता दिया। Philip Salt player of the match रहे।